हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो मैं चैनल आज मैं आप सबके शाद सेयर करने जा रही हूं लहसुनी मर्क यानि गार्लिक चिकन की रेसिपी यह चिकन बहुत ही टेस्टी होती है क्योंकि इसमें गार्लिक का यानि की लहसुन का बहुत जादा यूज होता है और इसी से इसका अच्छा फ्लेवर आता है तो जो भी गार्लिक लवर है यह उनके लिए बहुत स्पेशल है तो आए इसे बनाना देखते हैं तो इसके लिए सबसे पहले मैं एक मसाला त्यार करूंगी इसके लिए मैं ले रही हूं धनिया दो चमच जीरा दो चमच एक चमच सौंफ पसूर हें और अब मैं लेरी हूँ आदो कटोरी देहीं यह हंकर नहीं है यह सिर्फ दही और इसमेल मैं मंच परपार किया था उसको डालकर मिक्स करूंगी मैं हाफ हाफ करने मिक्स करूंगी आप倉मल अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और इसको अभी साइड कर दूंगी और में कड़ाई में तीन चम्मच ओल ले रही हूं और इसमें अभी दो बारिक कटे वे प्यास डाल दूंगी और प्यास को मीडियूम फ्लेम पर अच्छी से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको पका लूंगी तो जब तक प्यास फ्राई होता है मैं आपको दूसरी चीजे दिखा देती हूं यह इस रेसिपी का सबसे स्पेशल पार्ट है क्योंकि हम इसमें अभी गार्लिक यूज करने व विड़ाँ वाले भी लिया है उसको बाद में यूज करूंगी तो आए ये प्यास को देखते हैं तो आप देख सकते हैं प्यास भी अच्छी तरह से ब्राउन हो चुका है अब मैं इसमें जो मैंने प्रश करके गार्लिक रखा था उन सभी को डाल दूंगी और इसको अच् जाने तक हमेंसे फ्राइश करनाओं उसके बाद हमें चिकन डॉल देगे चिकन को मैंने मारिने नहीं किया है मैं इसको ईसी डाल रहे हूं और चिकन ये प्यास और गार्लिक के साथ चे फ्राइश करलोंगी इसके बाद मैं इसमें तीन चमच अध्रक令 नखी nouvelle crystal का पेस्ट आड तो अब मैंने गयास की व्लेंकों हाई कर दिया हैं है घइगा मैं इसे पकाना है तो अब मैं इसमें नमक ताल रही हूं सवातके आनुसार आप अपने टेस्ट के साफसे दाल तीजे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे इसके बाद हम गयास की भ्लक बंद कर देंगे औ तो फट जाएगी अब मैं इसमें पानी डालूंगी तो सेम उसी कटोरी में मैंने थोड़ा सा पानी मिला कर हाफ कप जितना पानी मैंने इसमें डाल दिया है और इसको अभी कवर करके 15-20 मिन तब हम इसे पकाना है लो फ्लेम पर बीच बीच में आप इसे चेक करते रहे हैं यहाँ पर 15 मिनिट हो गया था और मैंने ढखकन हटा कर देखा है आप देख सकते हैं यह चिकन अच्छी तरह स मैं इसमें बड़े-बड़े टुकडे कट करके टमैटो स्लाइस डाल रहा हूं यह डालना ऑपस्टनल है बड़ इसको डाल रहे हूं क्योंकि इससे भी टेस्ट अच्छा आता है और यह दिखने भी अच्छा दिखता है मुझे थोड़ी सी ग्रेवी पसंदे तो इसलिए मै इसमें टड़का लगाएंगे तो मैं इसमें गार्लिक वाला बटर ले रही हूं आप नॉर्मल बटर या फिर ओल या घी ले सकते हैं अब इसको एक चमच मैंने पैन पे डाल दिया है और यह बटर मेल्ट होते ही मैंने जो विदाउट छिलके वाला गार्लिक रखा था उसको दूखी और इस गोल्डण ब्राउन होने तक पंडल लोंगी जब गिक जर्बिंद क तुछ हॉर्षा दूब üसको चि इसको पना विस्ते उपशाय से असरा कि शेक्षा बेस बॉल्ड़ करेंगे हैं इसको जाएक दो ढब और 20 अब घर जाए देंगे इसके बाद श्क гол्रैं नान राइस किसी के साथ भी खा सकते हैं यह एक तम टेस्टी लगता है वीडियो पसंद आई हो ता लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले मिलती हूं नेक्स्ट रेसिपी में तब तक के लिए बाई